देश के शेयर बाजारों में शुक्रवार को तेजी का माहौल रहा। सेंसेक्स और निफ्टी में दो दिन की गिरावट के बाद शुक्रवार को तेजी देखी गई। सेंसेक्स 909 अंक की तेजी के साथ 60,841 पर बंद हुआ और निफ्टी 243 अंक की तेजी के साथ सत्रह पर बंद हुआ। सेंसेक्स जहां एक दशमलव पाँच दो प्रतिशत चढ़ा तो निफ्टी में एक दशमलव तीन आठ प्रतिशत की उछाल देखी गई। वहीं बाजार में Adani के शेयरों में भी रिकवरी देखी गई। अडानी ग्रुप की कंपनी अडानी पोर्ट्स में पाँच दशमलव छह एक प्रतिशत की रिकवरी देखी गई। अडानी इंटरप्राइजेज के साथ साथ अंबुजा सीमेंट के शेयरों में भी रिकवरी देखी गई। बता दें कि बैंकिंग शेयरों में लिवाली और अमेरिकी बाजारों में मजबूती के बीच शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में सेंसेक्स और निफ्टी में तेजी रही। इस दौरान 30 शेयरों वाला बीएसई सेंसेक्स चार सौ इक्यासी दशमलव नौ चार अंक चढ़कर साठ हजार चार सौ चौदह दशमलव एक आठ अंक पर पहुंच गया। दूसरी ओर व्यापक एनएसई निफ्टी एक सौ अठारह दशमलव शून्य पाँच अंक चढ़कर सत्रह हजार सात सौ अट्ठाईस दशमलव चार पाँच अंक पर था। सेंसेक्स में IndusInd bank, Titan, Bajaj finance, Bajaj Finserv, ICICI bank, HDFC और भारतीय स्टेट बैंक बढ़ने वाले प्रमुख शेयरों में शामिल हुए। दूसरी ओर Reliance Industries, Tech Mahindra, Tata Steel, HCL Technology, Infosys और नेस्ले में गिरावट हुई। अन्य एशियाई बाजारों में सियोल और टोक्यो लाभ में कारोबार कर रहे थे, जबकि शंघाई और हांगकांग नुकसान में सौदे कर रहे थे। और इसी के साथ बाजार शनिवार और रविवार को साप्ताहिक अवकाश के लिए बंद हो गया।
TV hundred Uttar Pradesh, Uttarakhand, Delhi, मंदिर दर्शन, बॉलीवुड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा। फैक्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।